बहुत सारे लोग अपनी मर्दाना ताकत को बढ़ाना चाहते हैं, अपनी आसाबी ताकत को बढ़ाना चाहते हैं। उनकी सबसे बड़ी दिक्कत आज के टाइम में यही है कि वो जब भी अपनी जोज़ा के पास जाते हैं, बीवी के पास जाते हैं, तो दो से चार मिनट के अंदर ही उनकी मनी निकल जाती है, पानी निकल जाता है, जिसकी वजह से वो अपने साथी को पूरी तरह से खुश नहीं कर पा रहे हैं। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जब आप ज़्यादा मुश्तजनी कर लेते हैं, हाथ का गलत इस्तेमाल ज़्यादा कर लेते हैं, उसकी वजह से आपको इस तरह की दिक्कतें होती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप इन समस्याओं को पूरी तरह से ठीक कर पाएंगे। और इसमें आपको कोई लंबी चौड़ी चीज़ नहीं लेनी है, सिर्फ इसमें आपको एक ही चीज़ का इस्तेमाल करना है। तो वीडियो पे बने रहिए। तो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं aryanhealthcare चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, इससे हमारी आने वाली इसी तरह की और वीडियोज़ आपके पास सबसे पहले पहुँच जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ एक चीज़ का इस्तेमाल करना है और वो है kalonji. ये kalonji आप 100 ग्राम ले लीजिए, मार्केट से आपको आसानी से मिल जाएगी। 100 ग्राम kalonji लेने के बाद आप इसको सुखा लें और उसके बाद इसका बिल्कुल बारीक आप सफूफ बना लें, चूरन बना लें। और उसके बाद आप एक हज़ार एम जी के कुछ कैप्सूल ले आइए मार्केट से और उन कैप्सूल के अंदर आपको इस kalonji को भर देना है। फिर आपको इन कैप्सूल को एक डिब्बी के अंदर डालकर भरकर रख देना है। अब ये दवाई, ये कैप्सूल आपके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब आपको इसका इस्तेमाल करना है सुबह और शाम। इस्तेमाल करने का तरीका ये है, सुबह नाश्ते के बाद आप एक कैप्सूल खाइए हल्के गर्म दूध के साथ और शाम को खाना खाने के बाद आप एक कैप्सूल खाइए हल्के गर्म दूध के साथ। ये ध्यान रखना आपके जो दूध है इसमें वो आप बकरी का ही लें और किसी दूसरे जानवर का दूध आप इस्तेमाल ना करें या थैले वगैरह का दूध इस्तेमाल आप इसमें ना करें। जब आप इस तरह बकरी के दूध के साथ इस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे तो फिर ये आपकी मनी को बनाएगा, बढ़ाएगा और उसको गाढ़ा करेगा, आपके अंदर रुकावट को पैदा करने का काम करेगा। जहां आप सही से दो चार मिनट भी नहीं कर पा रहे हैं, वहां आप पाँच से सात मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट धीरे धीरे जो है अपनी टाइमिंग को बढ़ा पाएंगे, अपने वक्त को बढ़ा पाएंगे और अपने पार्टनर को पूरी तरह से खुश कर पाएंगे। अगर आप ये दवाई नहीं बना सकते तो स्क्रीन पे आपको दवाई दिख रही होगी, Grand Power Capsule तिला हासिम अली शाह ऑयल, जो कि प्योर आयुर्वेदिक देसी जड़ी बूटी से तैयार दवाई है। ये स्वास्थ्य भारत की बनाई हुई है, जिनका स्लोगन है हमारा संकल्प स्वास्थ्य भारत। इसके अंदर आपको कैप्सूल्स दिए जाते हैं सुबह शाम खाने के लिए। आप एक एक कैप्सूल सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ ही इसमें आपको ऑयल भी दिया जाता है लगाने के लिए, मालिश करने के लिए। इसको ऑर्डर करने के लिए आपको स्क्रीन पे नंबर दिया गया है, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।